Hello everyone, welcome to PharmaRox YouTube channel PharmaRox के YouTube एज़िकस्ते चनल में आपका स्वागत है आज के वीडियो लेक्चर में हम डिटेल में स्टेडी करेंगे Madrozil के इंजेक्शन के बारे में तो हम सिखेंगे ये इंजेक्शन के बेजिक यूज के बारे में जब आप ये इंजेक्शन को यूज करते है तो सिखेंगे डिटेल में कि ये इंजेक्शन को कब यूज किया जता है और क्यों लगाते है और साथ ही समझेंगे कि उसका सही उपयोगा किस तरह से कर सकते है तो सभी पॉइंट को डीटेल में डिसकस करेंगे आज के लेक्चर के अंदर तो एक्सपर लेक्चर बाया मरसर, आसुस्टम प्रॉफेसर और फाउंडर और फार्मा रॉक्स थैंक यू फर बेन फार्मा रॉक्स फेमिली अपडेट रही है फार्मा नोलेज के साथ अब आप डिसीजन मेडेशन लेटेट कोर्स भी फार्मा रॉक्स की अपडेश कर पाऊगे कि जहाँ पे आप सिखेंगे अलग-अलग मेडेशन के बेजिक यूस के पारे में उनके डोस क्या रहते हैं साथ इफेक्ट उनके वर्रिंग कॉन्टर इंडिकेशन वो भी एक साल तक अफ़ाडिबल प्राइज में और सरल बासा में मिलेगी आपको दवाईयों की पूरी जन करें तो डाउनलोड करिए फार्मा रॉक्स एप्लिकेशन को और एकसेस करिए ये कॉर्स इसको अफ़ाडिबल प्राइज में कोई भी क्वेरी हो तो 901631220 नमबर पे आप कॉन्टेक्ट कर सकते हैं तो स्टडी मट्रियल टेस्स इरिज एंड वीडियो लेक्चर्स के लिए जरूर से डाउनलोड करिए आप फार्मा रॉक्स एंडुड एप्लिकेशन है गुगल प्ले स्टार पे एपल आप अप स्टार पे तो अब मैं आपका सबसे पहले concept क्लियर कर वाता हूं मेट्रोजिल इंजेक्षन के बारे में तो ये जो इनजेक्षन है वो ऐंटीबायोटिक मेडिकेशन है और इसके अंदर जो salt composition है वो है मेट्रोनीडाजॉल कि metronidazole as a salt है या फिर जो generic name हम देखे उसका तो वो है metronidazole और ये brand name है metrozil और ये medication क्या करती है कि जो protozoa होते हैं फिर जो parasites मतलब कि जो हम परजी भी कहते हैं बैक्टिरिया वगेरा होते हैं फिर amoeba हैं तो ये जो अलग-अलग microorganisms होती हैं उनको kill करती है और उनकी growth को reduce करत है जो अलग-अलग infection जो है वो ठीक होते हैं और जिसके करण patient जो है वो वो भीवारी में से relief पाता है और उसका इलाज हो जाता है तो metronidazole injection के manufacturers के बारे में हम समझे तो GB Chemical and Pharmaceutical Limited उसके main manufacturer है और GB Pharma जो है वो लीडिंग इंडियन pharmaceutical company के जिसके corporate office जो है वो मुंबाई के अंदर है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि GB Pharmaceuticals का यहाँ पर logo आप देख सकते हैं कि metronidazole के जो injection है उसके उपर आप देख सकते हैं और यह GB Chemical and Pharmaceuticals Limited का यह official उनका logo है तो metronidazole की जो generic drug है तो उसके बारे में कुछ हम समझे तो metronidazole जो है वो antibiotic medication है और उसको anti-protozoal medication भी कहा जाते हैं विकोज जो परजी भी होते हैं परसाइट्स होते हैं उनके सामने वो अपने pharmacological action देता हैं कि उसके पास ऐसी ability होती है कि जो protozoal होते हैं परसाइट्स वगरा होते हैं तो उनकी growth को वो inhibit करके अपनी pharmacological action देते हैं फिर उसके पास anti-MOEB के action भी है कि जिसके करण जो amoeba के करण होने वाले जो infections होते हैं वो भी ठीक होते हैं और बहुत सारे wide range बन जाती है microorganism की जैसे कि बैक्टेरिया के सामने भी वो अपनी effect देता है amoeba के सामने देता है protozoa जैसे parasites के सामने भी उसकी proper pharmacological action देती हैं tablets के अंदर देखें तो metronidrazole का tablet flasil करके काफी एक popular run name है उसी तरह से जो metrosil injection है वो intravenous fluids वगरा होते हैं कि जिसको हम IV fluids कहते हैं तो IV fluids के category के जो intravenous लेक्लिया वेन के अंदर injection लेगाए जाते हैं तो उसमें popular उसका brand है ये metrosil तो flasil tablet की तरह ही metrosil भी अपना काम करता है बट ऐसे लोगों को दिया जता है कि वो tablet लेने में और समर्थ है कि जैसे कि कुछ patient unconscious condition में है tablet लेने से उनको vomiting हो जाती है या फिर stomach related issues के करण वो tablet नहीं ले पाते तो उस वक्त उनको ये metrosil का injection जो है वो दिया जाता है तो ये injection के strength के बारे में समझे तो ये injection 100 ml के quantity के अंदर आता है और इसके अंदर medication हम देखे तो 1 ml के अंदर 5 mg जितना metronidazole रहता है कि यहापे भी देखो लिखा है company ने के injection और साथ में लिखा है 5 mg पर ml उसका मतलब ये होता है कि 100 ml जब आप किसी को IV से देते है तो उसकी body के अंदर 500 mg जितना metronidazole या फिर metronidazole drug जो है वो transfer होगी ये एक isotonic sterile solution है के जो intravenously patient को लगाया जाता है specially IV infusions के थूँ, slow IV infusions से उसको दिया जाता है और ये एक RX only injection है कि जैसे tablets के अंदर भी prescription based रहता है तो ये भी proper prescription based RX only injection के category के अंदर include होता है आगे कुछ में आपके concept clear करवा हूँ कि protozoa क्या होते है parasites वगेरा क्या होते है कि कई बार आप ऐसे सुनते हैं कि parasites के infection को ठीक करता है metronidazole बाट ये parasites क्या होते है तो parasites एक से पर जिवी है कि वो किसी दूसरे की जो body है या फिर जो host होते है उसको utilize करके अपनी growth करवाता है जैसे कि मैं आपको समझाता हूँ कि ये एक single cell के eukaryotics कहे जाते है single cell microorganism मतलब कि यहाँ पे आप समझो कि ये GRDIA देख रहे है तो ये एक microbial is equal to one cell हो जाता है कि उसका जो एक cell है बराबर उसका एक पूरी body बन जाते है जिसको single cell कहा जाते है और ये परजी भी इसलिए कहा जाते है parasite इसलिए कहा जाते है कि वो दूसरे के उपर निरबर रहते है जैसे कि free living कहे जाते है उनको या फिर parasitic कि उनका जो feed है उनका जो खूराक है वो क्या है तो वो अलग-अलग organic matters में से अपना खौराक जो हो लेते है nutrition लेते जैसे कि microorganism के उपर वो dependent रहते है या फिर कोई organic tissues वगएरा है या फिर debris वगएरा अगर ये parasitic आपकी body के अंदर अंडर होते है तो आपके body में से वो nutrients वगएरा लेंगे और वहाँ पे अपनी growth करवाएंगे और जैसे जैसे वहाँ पे उनकी growth होती जाती है तो वो क्या करते हैं? वहाँ पे infection फैलाते हैं और उनके कारण अलग-अलग infections होते हैं तो ये specially कैसे आपकी body के अंदर एंटर हो सकते हैं तो उनका जो कोई location हम देखे तो वो fresh waters के अंदर होते हैं कि जो पानी होता है उसके अंदर भी ये parasites होते हैं फिर जो marine environment होता है उसके अंदर भी वो पाई जाते हैं और जो soil जो होती है अमारी जमीन होती है वहाँ पे ये parasites होते हैं तो ये सभी जगा से आपको उनका संक्रमन जो हो लग सकता है तो अगर आप proper hygiene condition maintain करते हैं proper drinking water भी आप इसी तरह से proper लेते हैं कि उबला हुआ पाने पीते हैं या फिर proper mineral water वगेर आप लेते हैं कि जो proper clean किया हुआ है आरो किया हुआ है या फिर उसको purified किया हुआ water आप लेते हैं तो ये जो संक्रमन से आप बच पाते हैं तो बहुत सार एसे होते हैं कि जैसे आप मैं आगे आपको diagram में दिखाता हूँ ये parasites को कि ये वाला जो आप देख रहे हैं first कि उसको GRDIA कहा जता है second वाला जो देख रहे हैं वो है trichomonas से vaginalis जिसको कहा जता है GRDIA intestinalis का आजाता है कि जो खासकर intestines वागेरा में जो है वो अपना ग्रोथ करते हैं ये जो है वो वजयना के reason में popular है फिर trinusoma करके जो है वो भी अलग-अलग body के areas के अंदर ग्रोथ कर सकते हैं ये जो lesmenia की जो species होती है फिर amoeba आप अपर देख सकते है और अलजीना देख सकते है और ये paramecium तो ये सभी अब देखो paracides है कि वो दूसरे की body के उपर दूसरे जो host होते है उनसे अपना nutrition लेते हैं और वो host की body को damage करते जाते हैं वहाँ पे संक्रमन फेलाते हैं infection करते हैं तो metrosil का injection है ये जो सब paracides है उनकी growth काम करने के लिए दिया जाता है जैसे कि ये paracides के करण कई बार आपको PID का problem हो जाता है कि जिसको pelvic inflammatory disease हम कहते हैं sort में PID भी कहा जाता है तो उसको भी ठीक करेगा ये injection second endocarditis की जो condition होती है उसमें भी काफ़ी effective साभित होता है bacteria के करण वज़ह होने वाला vaginal infection की जिसको bacterial vaginosis कहते हम उसकी इलाज में भी useful है फिर dracon kulasiasis की जो condition वहाँ पे भी फिर GRDasis है trichomoniasis की condition है M.A.B.I.C. से acute necrotizing ulcerative genzyvitis जो है कि जिसको ANUG कहा जाता है इस वाट में फिर H.Pylori, helicobacter pylori के करण होने वाले जो gastritis है या फिर pepticle cancer वहाँ पे भी useful होता है ये injection और जब gums infected बनते हैं dental abscesses होते है और उस वक्त समझें कि patient tablet नहीं खा पा रहा तो आब matrozil के injection से उसको ठेक कर सकते हैं तो PID के बारे में आपको SWAT में समझा तो PID के अंदर specially क्या होता है कि जो female reproductive system के से जुड़ा ये बीमारी है कि जिसके अंदर सुजन देखने को मिलती है अलग-अलग areas के अंदर reproductive system जो females के अंदर होती है वहाँ पे कि ये uterus के बाग में आपको सुजन देखने को मिलें फिर जो ovaries होती है यहाँ पे आप देखो तो ये ovary के अंदर सुजन देखने को मिल रही है ये fallopian tube के area में आप देखो सुजन है कि ये side normal है और इससे opposite side आप देखो तो आपको देखने को मिलेगा inflammation तो जब PID की जो patient है वो tablet नहीं खाब पाते है तुस्वाग आप उनको medrosil के injection जो है वो दे सकते हैं second bacteria के करण जो हमारे wall होते है heart के वो damage होते हैं कि वो condition को हम कहते है endocarditis तो endocarditis के ilaj में भी ये use के जाते हैं कि ये जो bacteria होते हैं वो उपर वाल आप देखो कि normal और टिक वाल है अब ये bacteria के संक्रमन के करण ये वाल को आप यहाँ पे देखो तो infected देखने को मिल रहा है कि यहाँ पे आप देखो proper normal वाल है और नीचे वाले diagram में देखो तो ये वाल में आपको संक्रमन फैला हुआ देखने को मिलता है bacteria के करण तो इसको भी ठीक करता है matrosal injection तिसरी condition bacterial vaginosis कि जिसके अंदर bacterial infection होता है especially reproductive age के अंदर women's के और उसके करण क्या होता है कि जो मरी हुई मचली होती है ऐसा order जो है वो आता है वज़ाइना में से या फिर ऐसा discharge जो है वो वहाँ से release होता है कि यहाँ पे आप देखो कि वज़ाइनल discharge जैसा आरा है कि उसकी जो smell है वो आएगी feces कि जैसे मरी हुई मचली होती है ऐसे smell वहाँ से आती है काफी बदबुदार वो smell रहती है तो यह जब condition form होती है तो आप proper diagnosis करवाते हैं टेस्ट करवाते हैं उससे पता चला कि problem जो है वो बीवी वाला problem है bacterial vaginosis का तो उस वक्त मेट्रोजिल के injections intravenous ले दिये जाते हैं फिर राकोन कुलाइसिस की जो condition है कुलाइसिस की condition की जिसके अंदर यह जो गिनी वाम यहाँ पर आप डायग्राम में देख रहे है तो यह जो गिनी वाम specially क्या करते हैं आपके body के अंदर enter होते हैं और वहाँ पर फिर अपनी growth करते हैं और उनकी growth के कारण वहाँ पर आपको जो हो अलग-अलग symptoms देखने को मिलते हैं infection फैलते आ जायता है body के अंदर और यह especially drinking water के through आपकी body के अंदर enter होते हैं तो उसके लाज में भी use के जाता है फिर GRDIA किस टाइप के यह दिखते हैं GRDIA तो इनके कारण जो है वो GRDIA से के condition जो होती है कि वो क्या कराते हैं आपके stomach के अंदर cramps होंगे आपको या फिर diarrhea जैसे condition form होगी तो यह जो है वो specially contaminated water कि आप ऐसा पानी पी लेते कि जिसके अंदर यह GRDIA मौजुद थे तो उसके करण आपको GRDIA से हो सकता है, food ऐसा खाले थे कि जिसके अंदर यह parasites present थे, ऐसे surfaces को touch करते हैं और वो directly आपके body के अंदर फिर पहुचते हैं और ऐसे person के किसी के contact में थे कि जिनको already इससे infected है च्छटा हम देखे तो trichomoniasis जो है कि यहाँ पर जो आप diagram में देख रहे हैं वो है trichomoniasis अब यह जो है वो specially infection करते हैं STD करते हैं, sexually transmitted हम बिमारिया कहते हैं तो उनको trees भी कहा जाता है और उनके करण होने वाला जो infection है और यह specially वजाइना के अंदर infection करते हैं कि जिसको trichomonas vaginalis कहा जाता है तो यह parasites जो specially protozoa है trichomoniasis तो यह trichomoniasis आगे जाके वजाइनामे के अंदर इस तरह का infection फेला है कि वहाँ पे आपको जो है वो discharge होता है और वो कई बार बदबुदार discharge भी वहाँ पे होता है तो उस वक्त मेट्रोजिल के injections यूज की जाते हैं एमीबा इसके condition अब जो अमीबा है एक ऐसे parasites की जिसको हम कहते हैं एंटा मोईबा हिस्टोलिटिका यह हिस्टोलिटिका जिनको कहा जाते हैं कि यहाँ पे आप डायग्राम में देख सकते हैं तो अगर यह आपके body के अंदर या फिर intestine के अदर फैलते हैं तो उनके करन आपको क्या होता है cramps होते हैं और साथो साथ diarrhea दस्त हो जाते हैं कि काफी दस्त हो जाते हैं आपको या फिर blood आएगा stool के अंदर fever जिससा आप फिल करेगे या फिर amoebic disentry कि जो पेट में मरोड की जो हम condition कहते हैं ऐसा फिल हो जाते हैं कि ऐसे diarrhea होते हैं कि जिसके अंदर mucos भी आता है blood भी आता है और काफी watery diarrhea हो जाते हैं या फिर कुछ ऐसे severe cases के अंदर वो liver के अंदर abscess भी करवाते हैं तो अगर ऐसे patient ऐसे कि उनको tablet से उसको ठीक नहीं हो रहा तो उस वक्त ये IV drip लगाने से metrosil की वो काफी जो रिलिफ पाते हैं और उनका इलाज हो जाता है आगे हम दुसरा उसका basic use देखे तो ANUG की जो condition है कि acute necrotizing ulcerative enzymes की जो हम condition कहते हैं कि जो specially हमारे जो मसूडों के अंदर इस तरह के सूजन होती है और वहाँ पे pulse formation होता है मसूडे जो है वो काफी soft हो जाते कई बार दांत वगेरा भी जो गिर जाते हैं ऐसे problem भी होते कि tooth जो है उसकी जो पकड़ है वो काफी loose हो जाते है जिसके करण tooth जो है वह वहाँ से relieve हो सकता है तो ऐसे problem भी होते है NOVA हम देखे तो H pylori तो हमें पता है कि जो peptic ulcer के बारे में मैंने आपको सिखा है तो उस वक्त मैंने एक point आपको कहा था कि जो H pylori के जो infection होते है उनके करण gastritis होता है और gastritis आगे जाके peptic ulcer के अंदर जो है वो करण होते है कि काफी लंबे समय तक stomach के अंदर सूजन रहती है और वो समझो कि ठीक नहीं होती तो उसके करण वहाँ पे PUD हो जाता है पेप्टिकल सर डिसीज तो PUD के इलाज में भी metrozil के जो injection से वो दिये जाते कि जद़ से जद़ा आप 400 mg दिन में 3 बार या फिर 500 mg जितना dose उसका दुसमें दिन में 2 बार देते हैं साथ में amoxicillin या फिर clarithromycin जिसे antibiotic या फिर proton pop inhibitors भी उसके साथ जो है वो mix किया जाता है और दो विग तक ये जो है वो treatment करने से ये infection जो है वो खतम हो जाता है फिर जो infected gums वगेरा होते हैं यहाँ पर आप देखो कि यहाँ पर आप gums का area देख रहे हैं कि काफे infected हुए है कि वहाँ पर दर्द वगेरा होता है तो वो सुकंडिशन को भी treat करेगा ये मैट्रोजिल का injection अब उसके dose के बारे में हम समझे के मैट्रोजिल का dose क्या रहेगा तो अच्छे से समझ लीजे कि ये जो 100 ml का जो आपके पास IV है तो उसके अंदर कि जो IV fluid है आपके पास 100 ml का जो ये IV fluid है आपके पास कि जिसके अंदर medication रहती है 500 mg कि जब आप किसी patient को 500 ml जितना deliver करते है तो 100 ml जितना deliver करते तो उसके अंदर 100 ml 500 mg जितनी drug जाएगे तो simple आप समझ लो कि 1 ml जब deliver होता है तो उसके अंदर जो है वो रहती है medication 5 mg जितनी अगर आप 100 ml deliver करते है तो उसके body के अंदर medication जाती है 500 mg जितना तो जब IV से आप देते है तो उसका जो rate कितना रखना चाहिए तो patient को medication जानी चाहिए 5 ml जितना जाना चाहिए वो भी 1 minute के अंदर तो उसका मतलब यह हुआ कि 1 ml के अंदर रहती है 5 mg जितनी drug तो 5 ml में कितना होगा तो at least 25 mg जितना जो drug है वो रहेगा 5 ml के अंदर और वो जाएगा एक minute के अंदर तो एक minute के अंदर इतना dose जो हो आपको देना चाहिए तो total है आप समझ लोगे कितनी देर तक वो drip चलेगी कि अगर आप यह rate से देते है तो एक minute के अंदर deliver हो जाता है 5 ml तो कितनी minute लगेगे total 100 ml के लिए है तो 100 into 1 divided by 5 करोगे तो 20 minutes के अंदर यह जो bottle है वो complete होनी चाहिए तो यह होगा है कि अगर आप उसको यह rate से देते तो ज़्यादा से ज़्यादा 20 minutes के अंदर यह complete होगा दूसरा option यह होता है कि आपको उससे भी काफी slow देना है तो आप 20 से लेकर 60 minute तक भी उसको चला सकते हैं अगर आप drip slow कर देते हैं थोड़ी तो जो 20 minute में complete होती थी यह पूरी bottle वो 60 minute तक भी चलेगे बट ध्यान यह रखना है कि 15 से लेकर 30 mg पर kg पर डे जितना dose जो जाना चाहिए पेशन को और minimum dose आप दे सकते हैं 200 mg जितना दिन में 3 बार हर 8 गंटे पे और maximum dose आप दे सकते हैं 400 से लेकर 500 mg जितना दिन में 3 बार वो भी every 8 hours Q8H का मतलब होता है कि यह उपर जो मैंने लिखा है every 8 hour side effects समझ लेते कि अगर matrozel के injections दिये जाते तो patient dizziness जैसा फिल करते हैं नेंद वगेरा आना dizziness जो हो जाती कि कई बार हम dizziness हो जाते हैं तो ऐसी condition फिल होते हैं कि dizziness होना second कुछ लोगों को सरदर जैसा फिल करते हैं कुछ patients stomach upset जैसा फिल करते हैं कि पेट में जो है वो uncomfortable कैसी condition फिल होती है nausea vomiting कुछ लोगों को हो जाता है कुछ लोगों को यह problem होता है कि loss of appetite कि अपना favorite खाना सामने होने के बाउजल भी वोग ना खाय पाए कुछ cases में diarrhea या फिर कुछ cases में constipation कि अगर आपको यह medication suit नहीं हो दी कि जो bacteria या फिर amoeba के करन होने वारे diarrhea dysentery को तो वो ठीक करता ही है बट अगर किसी को यह metronidazol की allergy है वो उनको suit नहीं करती है medication तो उनको तुरंत से diarrhea हो जाएंगे तो अगर आपको ऐसा होता है तो तुरंत यह medication को लेना बंद कर देनी चाहिए कि या फिर आपको constipation हो जाता है फिर आपकी जो tongue है उसके उपर आपको metallic taste जैसा फिल करता है कि आपको proper taste नहीं मिल रहे है या फिर metallic जैसा टेस्ट आपको होता है कि कोई भी टाइप का खाना खाते हो आपको metallic taste जो हो मैसूस हो तो यह सब side effects डेवलोफ हो जकता है क्वांटर इंडिकेशन हम देखे तो अगर आपको neurological disease वगरा है कि जो neuron की related होती है तो वो लोग उसको use ना करें second जिनको blood discaryosis की जो condition की जिसको hematological disorder कहते है कि आपके body के अंदर जो blood cells होते है वो abnormal है तो भी उस ना करें pregnancy का जो first trimester होता है कि week में हम देखे तो first 12 week की जो pregnancy रहती है उसमें भी उसको use नहीं किया जाता fetus के growth के उपर असर रहती है उसके risk रहता है उसको फिर alcoholics जो होते हैं उनको भी ये medication लहने देखे जो alcohol consumption करते हैं तो वो भी metroidal को use ना करें और अगर किसी को metronidazole की allergy है hypersensitity है या फिर कोई भी nitroimidazole class के medication की allergy हो जाती है hypersensitity हो जाती है तो उसको avoid करें आगे समझे तो FDA ने उसको category B दी है pregnancy के pregnancy category B डग है तो ऐसा मान सकते तो वो as a safe कही जाती है specially pregnancy के दारान के अगर pregnancy में किसी को bacterial vaginosis होता है या फिर trichomoniasis होता है तो effective होता है कोई teratogenic risk नहीं है but condition यह रहती है कि first trimester में आप उसको use ना करें first trimester के सिवा जो दूसरे second or third trimester होते है उसमें use किया जाता है but contraindication है उसके first trimester के because birth defect जैसे कुछ जो है वो risk कर रहते है fetus के growth पर तो specially gynecologist के जरूर से consult करें कि अगर आपको first 12 week के pregnancy और bacterial infection होता है वजयना में तो दूसरे alternative safe medication use कर सकते है और तब भी आप उसको use करें कि जब आपके benefits ज़्यादा है compare to risk कि अगर benefits ज़्यादा है risk कम है तो भी तो ही आप उसको use करें तो इसी तरह से सीखे अलग-अलग दवायों के बारे में एक साल तक सिर्फ 500 रुपीज में जो काफी affordable price रहेगी तो use सिखे, dose, side effect, contraindications, warning तो अभी डाउनलोड करें आप फार्मा रॉक्स Android application गूगल प्ले स्टार पे या फिर ये नमबर पर आप WhatsApp कर सकते हमें तो test series, study material वगेरा के लिए डाउनलोड करें आप फार्मा रॉक्स Android application गूगल प्ले स्टार पे Apple, iPhone, Apple App Store पे लिंक आपको description box में मिल जाहे की Good luck and all the best